Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम आपको आपके मॉडल पेपर में पूछे गए वोकैबुलरी से बेस्ड जो क्वेश्चंस हैं उसके उसका सॉल्यूशन बताने वाले हैं। और फ्रेंड्स, इसके पहले हमने आपको Idioms and Phrases का वीडियो प्रोवाइड किया है। अगर आपने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां पे जाके Idioms and Phrases का वीडियो देख लीजिए। इसमें हम आपको Synonyms, Antonyms, Homophones और One word substitution बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, सबसे पहले हम इसमें Antonyms की बात करते हैं। इसमें इडियम्स के बाद आपका नेक्स्ट क्वेश्चन होता है Antonyms, तो बी वाला इसमें होता है। तो Antonyms जो इसमें पूछे गए हैं इसको हम पहले देख लेते हैं। सबसे पहला इसमें पूछा गया है एम्पल। पहला इसमें है एम्पल, और एम्पल का मतलब क्या होता है? एम्पल का मतलब होता है प्रचुर या फिर पर्याप्त कह सकते हैं, इसका मतलब पर्याप्त। और इसका हमें क्या लिखना है? Antonyms लिखना है, यानी कि विलोम शब्द लिखना है, इसका अपोजिट लिखना है। तो एम्पल का अपोजिट क्या हो सकता है? पर्याप्त का अपर्याप्त हो सकता है। तो अपर्याप्त के लिए हम कौन सा वर्ड यहाँ पे यूज कर सकते हैं? इनसफिशिएंट। इनसफिशिएंट अपर्याप्त के लिए यूज कर सकते हैं। तो एम्पल का अपोजिट क्या हो सकता है? इनसफिशिएंट। और जैसे कि आपने देखा होगा जब बैलेंस खत्म हो जाता है तो इनसफिशिएंट बैलेंस बताता है। तो इनसफिशिएंट का मतलब अपर्याप्त होता है और एम्पल का मतलब पर्याप्त होता है। तो एम्पल का अपोजिट आप लिख सकते हैं इनसफिशिएंट। अब इसके बाद नेक्स्ट वर्ड हम देख लेते हैं यहाँ पे जो दिया गया है। दूसरा है इसमें चीयरफुल। चीयरफुल का हमें एंटोनिम लिखना है चीयरफुल। और चीयरफुल का मीनिंग आप जानते होंगे, इसका मतलब क्या होता है? खुश होता है। और इसका अपोजिट आपको लिखना है तो आप क्या लिख सकते हैं? चीयरफुल का आप लिख सकते हैं सॉरोफुल, दुखी। खुश का अपोजिट क्या हो जाएगा? दुखी हो जाएगा। तो यहाँ पे आप सॉरोफुल लिख सकते हैं या फिर आप यहाँ पे सैड लिख सकते हैं। इसका अपोजिट आपको लिखना है, सॉरोफुल लिख सकते हैं, सैड लिख सकते हैं या फिर ग्लूमी लिख सकते हैं। तो यहाँ पे आप चीयरफुल का अपोजिट इस तरह से लिख सकते हैं। और नेक्स्ट वर्ड इसमें पूछा गया है, और देखिए इसमें कोई एक्स्ट्रा ऑप्शन नहीं होता है, जितना वर्ड पूछा गया होगा उसका आपको Antonyms लिखना ही होता है, कोई एक्स्ट्रा इसमें ऑप्शन नहीं होता है। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया है वाइल्ड। वाइल्ड का आपको बताना है Antonyms. वाइल्ड का मतलब हम कह सकते हैं असभ्य, वैसे जंगली भी होता है लेकिन वाइल्ड का मतलब असभ्य भी होता है। तो असभ्य का अपोजिट क्या होगा? सभ्य होगा। और सभ्य के लिए हम कौन सा वर्ड यूज करते हैं? जैसे हो गया सिविलाइज्ड। सिविलाइज्ड हम यहाँ पे लिख सकते हैं, या फिर कल्चर्ड का भी यूज कर सकते हैं, कल्चर्ड, या फिर सीधे आप काइंड का भी यूज कर सकते हैं। तो वाइल्ड के लिए आप सिविलाइज्ड, कल्चर्ड, काइंड या फिर डिसेंट, डिसेंट भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो इनमें से कोई भी वर्ड आप लिख सकते हैं। ये कोई ज़रूरी नहीं कि आप एक से ज़्यादा ही वर्ड लिखें, आप अगर केवल एक ही वर्ड लिखते हैं तब भी आपको फुल मार्क्स मिल जाते हैं।
तो वाइल्ड का अपोजिट हम लिख सकते हैं सिविलाइज्ड, कल्चर्ड, काइंड या फिर डिसेंट। तो ये तीन वर्ड आपसे पूछे गए थे, तीन वर्ड के Antonyms पूछे गए थे। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे पूछा गया है Synonyms पूछे गए इसके बाद, और Synonyms में हमसे पहला क्वेश्चन जो पूछा गया है, तो इसमें Synonyms में पहला इसमें पूछा गया है ब्रेव। ब्रेव का Synonyms आपसे पूछा गया है और सिनोनिम का मतलब क्या होता है? पर्यायवाची। तो ब्रेव का पर्यायवाची हम क्या लिख सकते हैं, अर्थात ब्रेव का मतलब आप जानते हैं, ब्रेव का मतलब क्या होता है? बहादुर। तो बहादुर के लिए हम और कौन कौन से वर्ड यूज़ कर सकते हैं? बहादुर के लिए यहाँ पे हम करेजियस का यूज़ कर सकते हैं, करेजियस वर्ड का यूज़ कर सकते हैं बहादुर के लिए, या फिर बोल्ड का भी यूज़ कर सकते हैं बहादुर के लिए। करेजियस या फिर बोल्ड यूज़ कर सकते हैं बहादुर के लिए। तो इस तरह से आप इसका Synonyms लिख सकते हैं। और दूसरा वर्ड इस पर पूछा गया है करप्ट। दूसरा इसमें है करप्ट, और करप्ट का मतलब आप जानते हैं, करप्ट का मतलब भ्रष्ट कह सकते हैं। और भ्रष्ट का क्या मतलब है? भ्रष्ट का मतलब है जो बेईमान हो। तो आप बेईमान के लिए कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं? इसके लिए आप डिसऑनेस्ट का यूज़ कर सकते हैं, डिसऑनेस्ट। तो करप्ट का अगर आपको Synonyms लिखना है तो उसके जगह पे आप डिसऑनेस्ट का यूज़ कर सकते हैं। और इसके बाद देखिए यहाँ पे नेक्स्ट जो पूछा गया है वो है, नेक्स्ट है fatal, F A T A L। Fatal का मतलब क्या होता है? इसका मतलब जानलेवा होता है, जानलेवा। और जानलेवा के लिए हम और कौन कौन से वर्ड यूज कर सकते हैं? यहाँ पे हम जानलेवा के लिए यूज़ कर सकते हैं, फैटल के लिए हम यहाँ पे लीथल का यूज़ कर सकते हैं। लीथल का मतलब घातक या फिर जानलेवा होता है। या फिर आप इसके लिए मोर्टल का भी यूज़ कर सकते हैं, मोर्टल। तो फैटल का जो Synonyms अगर हमें लिखना होगा तो हम उसके लिए लीथल या फिर मोर्टल का यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये आपसे Synonyms और Antonyms से तीन तीन वर्ड पूछे गए थे और जो थ्री थ्री मार्क्स के भी हैं, अर्थात ये सिक्स मार्क्स के क्वेश्चंस हैं। अब आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चंस देख लेते हैं। अब इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे One word substitution से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। One word substitution, इसमें पहला पूछा गया कि a selfish person who always thinks of himself. A selfish person या फिर अ पर्सन भी यहाँ पे कर सकते हैं, a person who always who always thinks of himself, एक ऐसा व्यक्ति जो केवल, जो हमेशा केवल अपने ही बारे में सोचता है, हिमसेल्फ।
A person who always thinks of himself, एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा अपने ही बारे में सोचता है, इसको हम क्या कह सकते हैं? एक वर्ड में इसको हम कहते हैं ईगोसेंट्रिक। ईगोसेंट्रिक इसको हम कह सकते हैं एक वर्ड में, ईगोसेंट्रिक। एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा अपने ही बारे में सोचता है उसको हम क्या कहेंगे? ईगोसेंट्रिक कहेंगे। अब इसके बाद जो नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया है कि one who speaks on behalf of others, one one who speaks, one who speaks on behalf of others, एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की तरफ से बोलता है, एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा दूसरों की तरफ से बोलता है, तो ऐसे व्यक्तियों को हम क्या कहते हैं? एडवोकेट कहते हैं। जो एडवोकेट होता है वो हमेशा किसी दूसरे के पक्ष में बोलता है। तो one who speaks on behalf of others, इसको हम कह सकते हैं एडवोकेट, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर याद रखेंगे। तो one who speaks on behalf of others, इसको हम एक वर्ड में कह सकते हैं एडवोकेट। अब इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया है child born after the death of his father, child born after the death of his father. तो इसका मतलब क्या है फ्रेंड्स कि एक ऐसा बच्चा जो अपने पिता के मृत्यु के बाद पैदा हुआ हो, एक ऐसा बच्चा जो अपने पिता की मृत्यु के बाद पैदा हुआ, उनके मरने के बाद पैदा हुआ हो, तो ऐसे बच्चों को हम कहते हैं पॉस्थूमस। पॉस्थूमस कहते हैं ऐसे बच्चों को। तो इसको हम एक वर्ड में लिख सकते हैं पॉस्थूमस, इस तरह से पॉस्थूमस। तो फ्रेंड्स ये तीन क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे One word substitution से, जिसको हमने आपको बताया कि a person who always thinks of himself, एक ऐसा व्यक्ति जो हमेशा अपने बारे में सोचता है उसको हम ईगोसेंट्रिक कहते हैं। और one who speaks on behalf of others, एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों की तरफ से बोलता है उसको हम एडवोकेट कहते हैं एक वर्ड में। और child born after the death of his father, एक ऐसा बच्चा जो अपने पिता की मृत्यु के बाद पैदा होता है उसको हम पॉस्थूमस कहते हैं। अब इसके बाद इसमें केवल एक क्वेश्चन और बचा हुआ वोकैबुलरी से, जिसमें आपसे Homophones पूछे गए हैं। और Homophones क्या होता है फ्रेंड्स? जिसका जो उच्चारण है वो लगभग एक जैसा होता है, लेकिन उसका जो मीनिंग है, जो अर्थ है, वो अलग-अलग होता है। इसको हम Homophones कहते हैं। तो Homophones ये आपसे पूछे गए हैं जुडिशियल और जुडिशियस, ये दो वर्ड पूछे गए हैं। अगर देखा जाए तो लगभग मीनिंग दोनों का लगभग सेम है, थोड़ा बहुत इसमें डिफरेंस है। तो इसमें हम देखें जुडिशियल का मतलब क्या होता है, जो न्याय से संबंधित होता है, न्यायालय से संबंधित कोई भी चीज़ है उसको हम जुडिशियल कह सकते हैं। और ये जुडिशियस हम ऐसे व्यक्तियों के लिए यूज कर सकते हैं, ये भी एक एडजेक्टिव ही है, जो न्याय करने में बहुत ही ज़्यादा कैपेबल हो, तो ऐसे व्यक्तियों को हम जुडिशियस कहते हैं। और जुडिशियल का मतलब क्या है? कोई भी न्याय से संबंधित या फिर न्यायालय से संबंधित किसी भी चीज़ को हम जुडिशियल कहते हैं। तो देखिए यहाँ पे जुडिशियल का हम एग्जाम्पल लिख सकते हैं कि a judicial inquiry, a judicial inquiry, a judicial inquiry will help, will help find out, find out the culprit. A judicial inquiry will help find out the culprit. यानी कि कल्प्रिट का मतलब इसमें क्या होता है? अपराधी होता है। अपराधी का पता लगाने के लिए एक जुडिशियल इंक्वायरी से मदद मिल सकती है। अब इसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट वर्ड है जुडिशियस, इसको आप एक पर्सन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम एग्जाम्पल में इसको यूज़ कर सकते हैं कि he is, he is very judicious, he is very judicious in solving, in solving the domestic problems, the domestic problems. यानी कि वो डोमेस्टिक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए बहुत ही ज़्यादा जुडिशियस है, उसके पास न्याय करने की अच्छी क्षमता है। तो he is very judicious in solving the domestic problems. इस तरह से आप इन दोनों को अपने अपने सेंटेंसेस में यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार से हमने आपको आपके मॉडल पेपर में पूछे गए सभी इंपॉर्टेंट जो वोकेबलरी से बेस्ड क्वेश्चंस थे उसको सॉल्व करके बताया। आई होप आपको ये सब समझ में आया होगा और आप इसको अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Thanks for watching.